Hello kids, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम मैगी है और आज हम लोग प्रकृति के रंगों के बारे में पढ़ने वाले हैं। क्या? प्रकृति के रंग। अब प्रकृति क्या होती है? प्रकृति मतलब जो आपके आसपास जो आप जो नेचर है, जो फूल, पौधे, पेड़, चिड़िया, जानवर, इंसान, ये सारी चीज़ हमारी प्रकृति में आता है, ठीक है। तो इसमें कितने रंग हैं, कौन-कौन से रंग हैं और हमें कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ये सारी चीज़ें हम आज पढ़ने वाले हैं। और ये चीज़ें हम किसी कहानी या कविता में नहीं, हम एक चित्र में पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या आप लोग देखें, क्या आप लोग देखने के लिए तैयार हैं कि वो जो चित्र है वो कौन सा है? चलिए देखते हैं। ये देखिए, क्या आप देख पा रहे हैं कि ये कितना कलरफुल है? कलरफुल मतलब रंग बिरंगा, इसमें बहुत सारे रंग दिख रहे हैं आपको, है ना। तो इस आज हम लोग क्या करेंगे, इस चित्र को हम अच्छे से पढ़ेंगे कि इसके अंदर हमें कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करें। चलिए अब आप मुझे बताइए कि हम शुरू कहाँ से करें? इतनी बड़, इतना बड़ा चित्र है ये, तो हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। आप मुझे बताइए कि ये जो पेड़ आपको दिख रहा है ये किस चीज़ का पेड़ है? ये कोई ऐसा साधारण पेड़ नहीं है जो आपको यहाँ कहीं कहीं भी लगा हुआ दिखता है। ये एक केले का पेड़ है। किसका? केले का। आप मुझे इसमें देख के बताइए, क्या आपको ये इस पेड़ पे केले लगे हुए दिख रहे हैं? ये जो केले हैं ये एक साथ बहुत बड़े गुच्छे में लगते हैं, ठीक है। किस पेड़ में? केले के पेड़ में। अब आप देखिए कि ये जो केले का पेड़ है इसके पत्ते कितने बड़े-बड़े हैं, है ना। देखिए इसमें कितने पत्ते लगे हैं, इसमें तीन चार पत्ते लगे हैं, वो भी बहुत बड़े-बड़े, है ना। और इसमें क्या लगा है? इसमें एक केले का गुच्छा लगा है। देखिए इसमें आपको बहुत सारे केले देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह ये जो पेड़ है ये एक केले का पेड़ है। अब आप मुझे बताइए कि आप लोग जब कभी भी बाज़ार जाते हैं कुछ भी सामान लेने के लिए और वहाँ पे आपको फल रखे दिखते हैं, तो क्या आपको कभी एक केला दिखता है या दो केले दिखते हैं? नहीं, आपको केले बहुत बड़े गुच्छे में दिखते होंगे, है ना। और जब आप खरीदते हैं तो या तो आप एक दर्जन या आधा दर्जन लेते हैं, कभी भी कोई एक या दो केला तो नहीं खरीदता। इसी तरह केले जब बनते हैं, जब उगते हैं, तब भी वो बहुत बड़े गुच्छे में उगते हैं, ठीक है। समझ आया आपको? चलिए, तो हमने केला और केले के पेड़ के बारे में पढ़ लिया। अब बताइए इस चित्र में आपको और क्या दिख रहा है?
यहाँ पे आपको एक गुलाब का फूल दिख रहा है, है ना? अब मुझे बताइए कि आपने कैसे पहचाना कि ये गुलाब का फूल है? हाँ, मैंने माना कि यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन मान लो कि नहीं लिखा हुआ है तो आप कैसे पहचानेंगे किड्स? क्योंकि गुलाब का फूल लाल कलर का होता है या फिर आ, पीले कलर का होता है। अब यहाँ पे ये एक लाल रंग का गुलाब है, ठीक है। गुलाब का फूल बहुत ही सुंदर होता है और उसमें से बहुत ही अच्छी मीठी मीठी सी एक खुशबू आती है, है ना? क्या आप लोगों ने गुलाब का फूल देखा है? गुलाब के फूल को हम लोग किसी भी अगर कोई फेस्टिवल है या कोई कोई आ, किसी का कुछ बर्थडे है तो हम लोग उसमें यूज़ करते हैं, है ना? और जो गुलाब की पंखुड़ियाँ होती हैं, ठीक है, उनका हम कब यूज़ करते हैं? किसी पूजा में या किसी सजावट में, है ना? क्या आप लोगों ने देखा है? तो इस तरह ये एक गुलाब का फूल है, ठीक है किड्स? क्या यहाँ तक आपको समझ आया? चलिए आगे बढ़ें। आगे आपको ये एक आदमी दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? आप मुझे बताइए कि ये आदमी कौन है और ये इस तरह बैठा क्यों है और ये क्या कर रहा है? ये आदमी कौन है किड्स? ये माली है। कौन? एक माली। और माली क्या होता है? माली मतलब जो पेड़ों की, पौधों की, फूलों की, उन लोगों को उनका ध्यान रखता है, ठीक है? किनका? पेड़ों का, पौधों का, फूलों का। मतलब जो आपका जो गार्डन है, है ना, जो बागीचा है, उसका क्या रखता है? ध्यान रखता है। कैसे? मतलब फूलों में पानी देना या पेड़ लगाना, पौधों का ध्यान रखना, ये सारी चीज़ें एक माली का काम है। किसका? माली का। अब ये जो माली है, ये देखो यहाँ क्या कर रहा है, ये मिट्टियों मिट्टी को खोद रहा है, ठीक है। ये देखिए इसके हाथ में एक मिट्टी खोदने की चीज़ है और ये क्या कर रहा है, ये मिट्टी को खोद रहा है। अब मिट्टी को खोद के ये क्या करेगा, ये उसमें पौधा लगाएगा, ठीक है, और वो पौधा बड़ा होके क्या बनेगा, पेड़ बनेगा, ठीक है। तो ये माली जो है ये मिट्टी को खोद रहा है, ठीक है। क्या आपको इतना समझ आया? तो अभी तक हमने पेड़, केले का पेड़ पढ़ा, केले पढ़े, गुलाब पढ़ा, माली, मिट्टी और मिट्टी को खोदना, ठीक है। क्या यहाँ तक सारी चीज़ें समझ आई आपको? चलिए इसके बाद आप ये एक चीज़ देख रहे होंगे जो माली के सर पे बैठा है, और ये क्या है? ये है एक इल्ली।
इल्ली क्या होती है किड्स? इल्ली मतलब क्या आपने मुझे ये बताइए कि जो तितली होती है, क्या आपने तितली देखी है? बटरफ्लाई देखी है ना? वो कितनी सुंदर होती है और उसमें कितना रंग होता है, है ना? और वो बहुत सारी तितलियाँ एक साथ उड़ती हैं, घूमती दिखती हैं, है ना? तो ये जो बटरफ्लाई, ये जो तितली होती है, वो तितली बनने से पहले इल्ली रहती है, ठीक है? तो ये जो इल्ली दिख रही है ना आपको, ये इल्ली जब थोड़े दिनों बाद बड़े होके क्या बनेगी? एक तितली बनेगी, ठीक है? समझ आया आपको? तो ये जो इल्ली है ये क्या है? ये और थोड़ा बड़े होके कुछ दिनों बाद ये एक तितली में बदल जाएगी, ठीक है? तो ये माली के सर पे एक इल्ली बैठी है, ठीक है? समझ आया आपको? चलिए इसके बाद देखिए, इस इल्ली से मिलता जुलता एक और छोटा सा जीव आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है? आप मुझे बताइए कि ये जो इस तरह का शेप है इसका, ऐसा ऊंचा नीचा सा, ये क्या है? ये है एक केचुआ। क्या है? केचुआ। अब मुझे बताइए कि ये केचुआ ऐसा क्यों है और ये क्या कर रहा है और इसका क्या काम होता है? ये केचुआ आपको जो खेत होते हैं, ये गार्डन होते हैं, ठीक है, जो बागीचे होते हैं, इन सब में ये केचुए आपको दिखेंगे, ठीक है। इसलिए ये जो केचुए हैं ये धरती पे रहते हैं, धरती पे चलते हैं। और ये इस तरह क्यों बना हुआ है, ऐसे इस तरह ऊंचा सा क्यों बना हुआ है? क्योंकि ये इस तरह ही रहता है और आगे बढ़ता है, ठीक है। ये इस तरह आगे बढ़ता है, ठीक है। तो आपने अगर कभी केचुआ देखा होगा तो आपने देखा होगा कि ये चलता कैसे है। पहले ये अपनी पूरी बॉडी को सिकुड़ लेगा, फिर वो पूरी बॉडी को चौड़ा कर देगा। देखो इसमें यहाँ आपको दिख पा रहा है ना, पहले इसने इसको सिकुड़ लिया, फिर चौड़ा कर दिया, फिर सिकुड़ लिया, फिर चौड़ा कर दिया। तो इस तरह ये केचुआ चलता है, आगे बढ़ता है। और ये केचुआ कहाँ रहता है किड्स? ये बागीचे में, खेत में, ठीक है, इन सारी जगहों पे आपको मिलेगा। ओके, समझ आया आपको? तो ये था केचुआ। और केचुए को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं अर्थवर्म। क्या? अर्थवर्म, क्योंकि वो अर्थ पे रहता है, धरती पे चलता है और रहता है, ठीक है, समझ आया? तो ये था केचुआ। इसके बाद बताओ क्या है? इसके बाद आपको ये एक उड़ता हुआ कुछ दिख रहा है, ये बताओ क्या है? ये है एक भंवरा। क्या है? भंवरा। अब भंवरा क्या होता है? भंवरा वो होता है जो एक छोटी सी मक्खी की तरह दिखता है और वो रहता कहाँ पे है? वो रहता है फूलों के ऊपर, ठीक है? क्यों? क्योंकि वो जो फूलों का रस होता है उसको पी लेता है, ठीक है? समझ आया आपको? जो भंवरा होता है वो फूलों पे जाके बैठता है। जैसे ये एक फूल दिख रहा है ना आपको, इस फूल पे वो जाके बैठेगा और इस फूल का रस जो है वो पी लेगा, ठीक है? फिर वो ये जो गुलाब रखा है, हो सकता है वो आके इस पे बैठे और फिर इसका भी जो रस है वो पी ले, ठीक है? तो इस तरह ये है एक भंवरा। समझ आया आपको? क्लियर? चलिए इसके बाद ये जो फूल दिख रहा है आपको, ये पहले मुझे ये बताइए कि ये जो फूल दिख रहा है ये कौन से रंग का है? ये है पीले रंग का। कौन से रंग का? पीले रंग का। और मुझे बताइए कि पीले रंग का और क्या होता है? पीले रंग का होता है सूरज, है ना? होता है कि नहीं? तो जैसे सूरज पीले रंग का होता है, वैसे ही ये जो फूल है इसका नाम भी सूरज से मिलता जुलता है। इसका नाम है सूरजमुखी। क्या है? सूरजमुखी। मतलब कि ये जो फूल है इसका जो मुंह रहता है, इसका जो मुख रहता है वो सूरज की तरफ रहता है, ठीक है? इसलिए इस फूल को हम बोलते हैं सूरजमुखी का फूल, ठीक है? समझ आया आपको? और सूरजमुखी को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सनफ्लावर। क्या बोलते हैं? सनफ्लावर, क्योंकि उसमें सन आ रहा है और ये इसका जो फेस है वो सन की तरफ रहता है, ठीक है? समझ आया आपको? तो यहाँ पे हमने ये तीन सुंदर सुंदर से फूल देखे और इन फूलों का नाम है सूरजमुखी, ठीक है किड्स? क्या नाम है? सूरजमुखी। क्या आपको सूरजमुखी समझ आया? तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा? देखिए, अभी हमने पढ़ा केला और ये केले का पेड़, फिर हमने पढ़ा गुलाब का फूल जो इस तरह दिखता है, फिर हमने पढ़ा ये माली और ये माली जो है वो मिट्टी को खोद रहा है, ठीक है? फिर हमने पढ़ी इल्ली, ठीक है? इल्ली के बाद हमने पढ़ा केचुआ, केचुआ पढ़ा कि नहीं? फिर हमने पढ़ा भंवरा, ठीक है? तो अभी तक हमने ये सारी चीज़ें पढ़ ली। उसके बाद आप मुझे बताइए, ये जो बड़ा सा आपको एक फल दिख रहा है, ये किस तरह दिख रहा है? ये एक तरबूज है। क्या है? तरबूज। क्या आपने तरबूज देखा है? वो बाहर से होता है हरा कलर का, और देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको कि ये तरबूज बाहर से हरा है और अंदर से लाल है। बाहर से हरा और अंदर से लाल। कौन सा है ये फल? ये है एक तरबूज, ठीक है? क्या आपने तरबूज खाया है? ठंड में जब हम तरबूज खा सॉरी गर्मी में जब हम तरबूज खाते हैं तो कितना अच्छा लगता है ना, वो बहुत पानी पानी होता है, उसके अंदर मीठा मीठा सा। तो इस तरह ये एक तरबूज है, ठीक है? तरबूज को क्या बोलते हैं इंग्लिश में?
वाटरमेलन। क्या बोलते हैं? वाटरमेलन। ओके, क्लियर? चलिए इसके बाद तरबूज के बाद एक और चीज़ रह गई जो हमने पढ़ी नहीं अभी तक, वो है ये। अब मुझे बताइए ये क्या है? ये है बीज। क्या है? बीज। बीज का मतलब होता है कि कोई भी फल हो, फूल हो या कोई पौधा हो, वो कैसे बनता है? वो बीज से बनता है। जब बीज को हम धरती में बोते हैं, ठीक है, जैसे ये जो माली मिट्टी खोद रहा है, इसके बाद ये इसने अगर बीज को बो दिया, अगर मान लो इसने ये तरबूज का जो बीज दिख रहा है ना आपको, ये तरबूज का बीज अगर इस माली ने इसमें बो दिया तो क्या बनेगा? तरबूज बनेंगे उससे, ठीक है, तरबूज का पेड़ बनेगा, समझे? तो वो जो बीज होता है वो किसी भी चीज़ का, फूल का, फल का, उसको जब हम बोते हैं तो उसमें से उसी बीज का एक पेड़ बन जाता है, समझे? तो ये जो बीज है इसके बारे में हम हम अभी अब अभी आगे और अच्छे से डीपली पढ़ेंगे, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आया कि ये बीज क्या होता है। बीज किसी भी फल का, फूल का एक आ, सबसे छोटा हिस्सा होता है जिससे हम बोते हैं तो उससे वही फल या फूल बनता है, ठीक है। क्या आपको समझ आया? तो ये पूरा चित्र आपको अच्छे से समझ आया। इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी और ये सारी चीज़ें किस में आती हैं? प्रकृति में आती हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें मिला के प्रकृति बनाती हैं। और भी बहुत से फूल हैं, फल हैं, सारे सारे पेड़, सारे फल, सारे फूल, सारे छोटे छोटे बड़े बड़े जानवर, ये सब हमारी प्रकृति का हिस्सा है, ठीक है। समझ आया? क्लियर हुआ? तो इस तरह आज हमने एक चित्र पढ़ा जिसमें बहुत सारी चीज़ें थी। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से देखा और समझा, ठीक है। तो इस तरह आने वाले वीडियो में हम और बहुत सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, ठीक है किड्स। तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you kids, bye bye.